हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं emulsifying agent के एग्जाम्पल्स, क्योंकि एग्जाम्पल्स पेपर में बहुत बार आते हैं। इसके बाद हम एक क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे कि इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, पर ये बहुत ज़रूरी है। Emulsifying agents जानने से पहले हमें पता होना चाहिए कि इमल्शन क्या होते हैं। तो जैसा आप जानते हैं कि emulsions are colloids liquid in liquid, जिसके अंदर डिस्पर्स फेज और मीडियम दोनों ही लिक्विड है। तो अब एग्जाम्पल्स दो होते हैं इसके, oil in water and water in oil. That means जैसे कि आप अपने दूध, आप मिल्क देखते हैं तो मिल्क में seventy to eighty percent water content होता है, जबकि थो, थोड़ा सा परसेंट क्या होता है, फैट। तो फैट लिक्विड के अंदर यानी वाटर के अंदर डिस्पर्स रहता है। तो यहाँ पे मीडियम क्या है, वाटर, और जिसके अंदर थोड़ा थोड़ा डिस्पर्स्ड फेज क्या है, ऑयल। तो इसे बोलेंगे ऑयल इन वाटर सिस्टम। जबकि यहाँ पर जो मीडियम है वो ऑयल है, जिसमें थोड़ा थोड़ा वाटर डिस्पर्स है। इसके एग्जाम्पल्स करेंगे तो हमें ज़्यादा समझ आएगा। एग्जाम्पल फिर से सुनिए, मिल्क। मिल्क के अंदर बहुत सारा हमें वाटर देखने को मिलता है जिसमें थोड़ा थोड़ा फैट डिस्पर्स्ड है, तो इसका मतलब ऑयल इन वाटर, ठीक है। दूसरा है वैनिशिंग क्रीम, इसका एग्जाम्पल उसे देखते हैं, उसे जल्दी समझ आएगा। जब आप पॉन्ड्स क्रीम या कोई भी क्रीम अपने हाथ पे लगाते हैं तो क्या आपको ऐसा लगता है कि आप घी लगा रहे हो? आप नहीं, ऐसा फील नहीं होता कि घी लगाया है, नॉर्मल सा फील होता है, बट थोड़ा थोड़ा वहाँ पर आपको लगता है जैसे कि कुछ चिकनाहट है, तो थोड़ी लगती है वो। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत सारा फील हो रहा है कि घी लगाया, ऐसा नहीं फील होता। तो वैनिशिंग क्रीम के अंदर आप क्या देखते हैं कि वाटर कंटेंट है जो कि लगाने के बाद उड़ जाता है और उस पर थोड़ा सा फैट कंटेंट रहता है जो आपके हाथ पे लगा रह जाता है। तो वैनिशिंग क्रीम किसका एग्जाम्पल है, ऑयल इन वाटर। जबकि आप जो मक्खन देखते हैं, अगर मक्खन एक बार सोचिए कि आप अप्लाई करें तो मक्खन कितना घी जैसा हो जाएगा। तो मक्खन के अंदर बहुत सारा बटर यानी कि फ़ैट कंटेंट है जिसमें थोड़ा थोड़ा वाटर डिस्पर्स रहता है। ऐसे ही क्रीम भी होती है जो घर, जो खाने वाली क्रीम होती है। तो क्रीम और बटर वाटर इन ऑयल के एग्जाम्पल हैं, जबकि वैनिशिंग क्रीम या फेस क्रीम वो एक ऑयल इन वाटर के एग्जाम्पल्स हैं। आपको समझ आ गया होगा इमल्शन। अगर डिटेल में पढ़ना है तो वो आप जब चैप्टर पढ़ेंगे, मेरी जो नेक्स्ट वीडियो है उसे देखिएगा, उसमें आप इमल्शंस देख पाएंगे। यहाँ पे हम पढ़ेंगे, हमारा फोकस है emulsifying agents पर। Emulsifying agents क्या होते हैं? ये ऑयल और वाटर कभी मिलते तो है नहीं, वो तो लेयर बना लेते हैं, बट उन दोनों को एक साथ लाने के लिए जो हम थर्ड कंपोनेंट डालते हैं उसे बोलते हैं emulsifying agent. Emulsifiers भी बोलते हैं इनको। अगर आप emulsifying agents नहीं डालेंगे तो ये देखिए, ये मेयोनीज़ है, मेयोनीज़ इमल्सीफायर के साथ तो ये बन गई है, पर लेकिन असल में उसका जो दोनों कंपोनेंट्स हैं वो अलग-अलग रहते हैं, दो अलग-अलग तरह के लिक्विड अलग ही रहते हैं अगर हम emulsifying agents नहीं डालते। Emulsifying agent करते क्या है, ये वाटर है, ये हमारे पास वाटर है और ये ऑयल है। तो वाटर और ऑयल के बीच में ये इमल्सीफायर एक लेयर बना लेता है, जिससे कि ये दोनों वाटर और ऑयल आपस में आ, मिल भी नहीं पाते और एक साथ भी एक ही जगह पर रहते हैं। तो हम यहाँ पे सिर्फ एग्जाम्पल्स डिस्कस करेंगे, तो हम इसे और ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं। बस आप ये ध्यान रखिएगा, emulsifying agents क्या करते हैं, एक इंटरफेशियल फिल्म, एक लेयर बना लेते हैं डिस्पर्स फेस और मीडियम के बीच में। हम एग्जाम्पल्स पे फोकस करते हैं। ऑयल इन वाटर, जैसे कि दूध, दूध के अंदर आप जानते हैं प्रोटीन्स होते हैं, तो दूध में फैट और वाटर को मिलाने के लिए जो नेचुरली जो दूध के अंदर प्रोटीन पाए जाते हैं वो एक इमल्सीफायर का काम करते हैं। तो दूध में क्या होते हैं, प्रोटीन्स, जो दूध को बनाने में हेल्प करते हैं, अदरवाइज फैट और ऑयल अलग रहता। दूसरा एग्जाम्पल है गम, नेचुरल और सिंथेटिक सोप्स। उसके अलावा वाटर इन ऑयल के एग्जाम्पल्स हैं lamp black, long chain alcohol, heavy metal salts और fatty acid. Lamp black black colour का पाउडर है, आप वो देख सकते हैं। लॉन्ग चेन अल्कोहल मतलब कि हमारे पास ट्वेल्व कार्बन की चेन है, लंबी ट्वेल्व कार्बन की चेन जिस पे क्या लगा है, ओ एच। तो ये एग्जाम्पल है हमारा लॉन्ग चेन अल्कोहल्स का। उसके बाद हैवी मेटल सॉल्ट और फैटी एसिड, मतलब कि जैसे हमारे पास बहुत सारी लंबी चेन है कार्बोक्सिलिक एसिड, और ये सॉल्ट किस चीज़ से, heavy metal. Heavy metal examples ले सकते हैं, लैंथेनॉइड, एक्टिनॉइड, जैसे कि कोई भी आप ई यू यहाँ पर रखिए इस तरह का, तो ये क्या है, हैवी मेटल सॉल्ट और फैटी एसिड। तो एग्जाम्पल है वाटर इन ऑयल। आप इन्हें रिवाइज कीजिएगा। इसके बाद हम क्या क्वेश्चन एक डिस्कस करने वाले हैं। The principal emulsifying agent for oil in water. Oil in water का अभी हमने देखा था, ऑयल इन वाटर से मिल्क इमेजिन करना, मिल्क, तो उसमें ऑयल इन वाटर से मिल्क याद आएगा, और मिल्क में क्या होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। उसके अलावा मिल्क में नहीं पर दूसरे इमल्सीफाइड एजेंट कौन से हैं, जैसे गम और नेचुरल एंड सिंथेटिक सोप, ये ऑयल इन वाटर के हैं। तो ऑयल इन वाटर का पूछा है, लैम्प ब्लैक नहीं है, लॉन्ग चेन अल्कोहल नहीं है, हैवी मेटल सॉल्ट नहीं है, तो answer is natural and synthetic soap. तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, आप इसके प्रैक्टिस कीजिए। आपको सिर्फ इन छः नामों को याद करना है, protein, gum, natural and synthetic soaps, उसके अलावा lamp black, long chain alcohols और हैवी मेटल सॉल्ट, ये वाटर इन ऑयल के हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके कंपटीशन वाले एग्जाम्स के लिए। Thank you so much.